नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं और ये जो वैकेंसी आई हुई है डीएवी स्कूल से आई हुई है। तो इस वैकेंसीज के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी के अपडेट रोजाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे जो डीएवी वैकेंसी आई हुई है ऑल इंडिया लेवल की, इसको फिल कैसे करना है, वन बाय वन सारे प्रोसेस को हम समझेंगे, उसके बाद आप जो है वैकेंसी फिल कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आपको ऑफिशियल वेबसाइट में लेकर के चलते हैं। तो ये मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे डीएवी के लेकर के आ चुका हूँ। तो आने के बाद यहाँ पे डीएवी स्टाफ recruitment वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट जो है दिया गया है कि आप अगर फ़ी पेमेंट करेंगे तो आपको जो है स्कूल के तरफ से कोई भी ईमेल या फिर वीडियो इंटरव्यू या ऑनलाइन कुछ भी नहीं भेजा जाएगा। जो भी है आप ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ दिया गया है, इस वेबसाइट के माध्यम से ही चेक करेंगे दोस्तों। अगर करते हैं तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो ऑफिशियल वेबसाइट आप अच्छे तरीके से देख लें, D A V recruit dot D A V C M C dot in है। तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस हम जान लेते हैं। तो हम सबसे पहले नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख लें सारा डिटेल दिया गया है। अब इसके भी नीचे आते हैं तो यहाँ पे नीचे में सारा जो वैकेंसीज है वो डिटेल्स दिया गया है दोस्तों। यहाँ पे एलिजिबिलिटी देख लें। तो मैंने इस सब पहले ही बता दिया, तो अब हम यहाँ पे सिर्फ जानेंगे वैकेंसी फिल कैसे करना है। तो हम चलिए सबसे पहले ये प्लस वाले ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज ओपन होगा। नेक्स्ट पेज ओपन हो गया। इस तरह पेज ओपन होने के बाद फिर हम नीचे की तरफ आएंगे। यहाँ पे डिटेल जो है वैकेंसी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। अब जिस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है उसके प्लस वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते ही इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप डिटेल देख लेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ आप अगर न्यू कैंडिडेट है तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और नहीं तो फिर लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना जो टाइटल है वो सिलेक्ट करना है। यहाँ पे फुल नेम आपको दे देनी है, यहाँ मोबाइल नंबर दे देनी है और यहाँ जो है आपको ईमेल आईडी दे करके सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप ओटीपी पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप देख लें, यहाँ पे आपका ओटीपी का ऑप्शन आएगा। यहाँ फिल करके आपको है कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओटीपी रिसीव आपके मोबाइल और ईमेल दोनों पे जाएगा। जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट इस तरह का जो है विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना है।
इंस्ट्रक्शन यहाँ पे कुछ दिया गया है, इसको पढ़ने के बाद टिक करना होगा आपको। जो उसके बाद है प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा दोस्तों। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो आपका ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले आप जिस स्टेट के लिए जो है आप अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पे आप स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। आप उसी किसी एक स्टेट को ही यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे फ़िलहाल हिमाचल प्रदेश है। उसके बाद जो है आप यहाँ पोस्ट, जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं वो सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जिस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करते हैं वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो है सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसी तरह आप जो है मिनिस्टेरियल पोस्ट है उसके लिए भी इसी तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो है वीडियो रोक करके एक बार अच्छी तरीके से पढ़ लें दोस्तों। उसके बाद इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका स्टेट, जिस स्टेट के लिए अप्लाई करते हैं, पोस्ट सारा यहाँ शो करेगा। यहाँ पे आप अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे, आपके कंप्यूटर या मोबाइल में होगा। उसके बाद यहाँ पे आपका ऑलरेडी नाम वगैरह जो फिल किए हैं वो आ जाएगा। यहाँ फादर्स नेम दे देंगे, यहाँ मदर्स नेम, यहाँ जेंडर, यहाँ डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे कितना एज है ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ mobile number, WhatsApp number, email ID, यहाँ पे आप अपना एड्रेस दे देंगे, सिटी, पिन कोड, यहाँ पे कितना एक्सपीरियंस है वो देनी होगी, और कंप्यूटर में आपका जो है नॉलेज है या नहीं वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। सेलेक्ट करते ही आप यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। जो नेक्स्ट पेज है वो क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप देख लें, परसेंटेज जो है ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा। Tick mark the declaration, press save and qualification attachment window will become active हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगी, अब क्वालिफिकेशन जो है आपको यहाँ पे देना है। तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे कौन सा एग्जाम पास किए हैं, tenth, inter, graduation, PG, professional qualification. यहाँ पे आप बोर्ड और यूनिवर्सिटी का नाम दे देंगे इस कॉलम में। इस पे कितना मार्क्स आपका आया है वो देंगे, टोटल कितने मार्क्स का एग्जाम था आपका वो देंगे, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा, डिवीज़न भी यहाँ पे ऑटोमेटिक मेरे ख्याल से आ जाएगा या फिर आप देंगे। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है दोस्तों वेदर आप पास है कॉरेस्पॉन्डेंस, ओपन स्कूल या नॉन कॉलेजेट से, तो वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो है यहाँ अटैचमेंट आपको करना है, आप अपना मार्कशीट जो है अटैच कर देंगे यहाँ पे। इसके अलावा जो है यहाँ पे डिक्लेरेशन का फॉर्म है, इसको अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद जो है सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पे देख लें, आ, इस तरह का पेज आएगा, आपको सारा डिटेल शो करेगा दोस्तों। यहाँ पे आप देख लें एक बार, टेंथ में कितना आपका कौन सा बोर्ड यूनिवर्सिटी है, इस तरह से आपका यहाँ पे शो करेगा। यहाँ अटैचमेंट जो फाइल आप किए हैं वो आपका शो करेगा। उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको क्लिक करना है और सेव वाले ऑप्शन पे नीचे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही फिर से जो है नेक्स्ट पेज आपका ओपन हो जाएगा और ये जो है ओपन होगा यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन वाले। यहाँ पे सिग्नेचर आप जो है आप खुद से माउस के सहायता से कर सकते हैं, या फिर नीचे आपका एक और ऑप्शन है, यहाँ पे आप फाइल सेलेक्ट कर लेंगे सिग्नेचर का। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके रिव्यू एंड सबमिट बटन पे आपको क्लिक करेंगे और चेक करेंगे जितने भी इंफॉर्मेशन है वो सही दिए हैं या नहीं। उसके बाद से इस तरह का पेज आपके पास ओपन हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे सारा डिटेल आपको अच्छी तरीके से मिला लेना है वन बाय वन, आप मिला लेंगे। उसके बाद जो है प्रोसीड पे टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे और सिर्फ ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन दी गई है, सेफ्टी मेजरमेंट क्या करना है नहीं करना है, कोई भी मेल कोई भी कॉल आपको नहीं जाएगा, ना ही वीडियो कॉल जाएगा। तो आप केयरफुली जो है ऑफिशियल वेबसाइट से ही पेमेंट करेंगे। पेमेंट का जो है आप क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग या फिर नो यूपीआई ऑप्शन अवेलेबल है, सिर्फ क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से आप कर पाएंगे दोस्तों। तो इस तरह से पेमेंट करेंगे। सेव एंड कंटिन्यू वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे आ जाएगा, you have saved your card. उसके बाद से इस तरह आप, आपका मेक पेमेंट कर देंगे दोस्तों। पेमेंट ओटीपी वगैरह आने के बाद आपका पेमेंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं पेमेंट होने के बाद क्या प्रोसेस फॉलो करनी है, देख लेते हैं। तो जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुली होगा, यहाँ पे लिख आपका एक पॉपअप आ जाएगा, एप्लीकेशन सबमिशन सक्सेसफुली। यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह आपका देगा, यहाँ पे आपका नाम शो करेगा, ये मैसेज आपको मिल जाएगा। तो इस प्रोसेस से है जो आप वैकेंसी को फिल कर पाएंगे डीएवी की जो ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी आई है। फिर भी आपको कन्फ्यूजन होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आप कोशिश करूंगा आपको इन्फॉर्मेशन देने की। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।